आज की सभा के अध्यक्ष मंडल, हमारे बीच में हमारे नेता दाता रामगढ़ से उम्मीदवार साथी अमराराम जी, सीकर से उम्मीदवार साथी उस्मान खान जी, कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के जिला सचिव साथी किशन जी पारिक और तमाम मंचस्थ साथियों, आज की सभा में भाग ले रहे मेरे किसान भाइयों, नौजवान दोस्तों, मेरी माता और बहनों, सबसे पहले तो मैं इसलिए बारंबार धन्यवाद देना चाहूँगा कि जब गांव में गए, हर गांव में, तो आप लोगों का जो अपार प्यार मिला, स्नेह मिला, और कई कई गांवों का मान तो ऊंट और घोड़ी भी मिली, घोड़ी वालो तुकतान मेरा तो ब्याह का मान ही बैठी को नहीं कि गाँव का मान थे। हर तरफ से गांव में आपका मिला प्यार और स्नेह के आधार पे तो मैं कह सकता हूं कि निश्चित तौर पे धोद में धोद का किसान और धोद का नौजवान चुनाव लड़ रहा है और वो जीतेगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास अथाह पैसा है, बेईमानी का पैसा है, भ्रष्टाचार का पैसा है। इस लाल झंडे के पास या पेमाराम के पास कोई धन दौलत है, कोई ताकत है, तो आप लोगों की ताकत है, आपकी खरी कमाई की ताकत है जो आपने पेमाराम को एक एक रुपया खून पसीने का दे करके चुनाव लड़ने के लिए। मैं उन तमाम लोगों को मेरी तरफ से और कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के लाल झंडे की तरफ से धन्यवाद देना चाहूँगा। अभी नारा लगा रहे थे साथी, संघर्ष करो, संघर्ष तो साथी अमराराम जी बैठे, संघर्ष में कोई कमी है? तेरह महीने लगातार इसी भारतीय जनता पार्टी के तीन कृषि कानून के खिलाफ साढ़े सात सौ किसानों ने अपने प्राणों की कुर्बानी दी की। यही नहीं हुआ, इसी भारतीय जनता पार्टी के नरेंद्र मोदी की मंत्रिमंडल का मंत्री का बेटा आप और हम जैसे सभा कर रहे हैं, सभा में गाड़ी चढ़ा करके हमारे पांच किसानों की हत्या, आज तक गिरफ्तार नहीं हुआ। साढ़े सात सौ किसानों की कुर्बानियों का परिणाम था कि जो भारतीय जनता पार्टी अपमान कर रही थी किसान का, खालिस्तानी बता रही थी, कभी पाकिस्तानी बता रही थी, कभी आतंकवादी। और मैं तो कहना चाहूंगा भारतीय जनता पार्टी वालों, हो सकता है आप लोगों के पास हेलीकॉप्टर हो, लेकिन अन्नदाता के पास, किसान के पास या लाल झंडा और पेमाराम के पास तो ये ट्रैक्टर की ताकत है। हर गांव में ट्रैक्टर मार्च जिस तरह से संयुक्त किसान मोर्चे ने, इससे बड़ी कोई ताकत हो सकती है? जब ट्रैक्टर आगे दिल्ली की तरफ जा रहा था, एक एक फीट की कील लगा रहे थे, आज उन्हें किसान का वोट मीठा मीठा लग रहा है। क्यों आया अग्निवीर? अग्निवीर योजना क्यों आई? अग्निवीर योजना इसलिए आई कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को पता था कि खेती करने वाला किसान के घर में आमदनी हो जाएगी, उसका एक बेटा खेत में काम करेगा, दूसरा बेटा सेना में जाएगा, आमदनी होगी, किसान समृद्ध हो जाएगा, तो दोबारा एकता करेगा और सरकार को आंख दिखाने का काम करेगा। इसलिए किसान की कमर तोड़ने के लिए अग्निवीर योजना लेकर के आए। हमारे बेटों को बेरोजगार, अकेले सीकर जिले में साढ़े चार हजार से ज्यादा वो हमारे बेटे हैं, हमारे भाई हैं, जिन्होंने फौज की परीक्षा पास कर ली, फिजिकल हो गया, मेडिकल हो गया। आज कोई भारतीय जनता पार्टी, कल नड्डा आएंगे यहाँ, भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष यहीं पे सभा करने के लिए आएगा। कोई भारतीय जनता पार्टी का नेता बता दे, साढ़े चार हजार से, मैं राजस्थान की बात नहीं करता, देश की बात नहीं करता, अकेले हमारे सीकर जिले में उन बेटों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ करने वाला कोई है तो भारतीय जनता पार्टी है। साढ़े सात सौ किसानों की हत्यारी कोई है तो हमारे देश में भारतीय जनता पार्टी है, जिसने साढ़े सात सौ किसानों का आज भी उसके हाथ खून से रंगे हुए हैं। अभी वोट की बात कर रहे हैं, महिला पहलवानों का अभी बात करते हैं, महंगाई का क्या कारण है? कोई भारतीय जनता पार्टी का नेता बता सकता है? कल नड्डा जी भी नहीं बताएंगे। वो कह रहे हैं विकास की गंगा बहा रहे हैं। काई की काई की गंगा बहा रहे हो भाई? अडानी की तिजोरी भर रहे हैं, अंबानी की तिजोरी भर रहे हैं। भी आप, आपने गांव गमान रबाड़ा खेतम रबाड़ा आपने के फर्क काई हाथ आयो? यही कारण है कि डीजल और पेट्रोल को आज भी हर चीज पे जीएसटी है। छोटे बच्चों के खाने वाले बिस्किट पे जीएसटी, खेत में काम में आने वाले फुहारा के सेट पे, हमारे ट्रैक्टर पे जीएसटी।
और डीजल और पेट्रोल अभी जीएसटी के दायरे में इसलिए नहीं ला रहे हैं कि यदि डीजल और पेट्रोल जीएसटी के दायरे में आ जाए तो हिंदुस्तान की जनता को 40 रुपए लीटर में डीजल मिलना शुरू हो जाए और महंगाई आकाश से धड़ाम जमीन पे आ जाए। फिर अडानी और अंबानी की तिजोरी नहीं भर पाए। उन्होंने विकास किया है, अडानी अंबानी की तिजोरी भरने का विकास किया, उन्होंने विकास किया हमारे गांव में बीसीआर भरने का। साथी हमारा राम जी बैठे हैं, 15 साल यहीं पे धोद से विधायक थे, 5 साल आपका आशीर्वाद मुझे मिला, 20 साल में ये बिजली महकमा यहीं पे था। इधर इलाके की तरफ बीसीआर भरने के लिए कोई इंजीनियर मुंह करता, उसकी पजामी ढीली हो जाती। क्या हो गया 10 साल में? और अब भी ये तो ब्रह्मबाण दवाई है, आपको पता ही है, उनको पता लग जाएगा कि लाल झंडा चुनाव जीत गया तो बीसीआर भरने वाले मुझे नहीं पता कहाँ जाएंगे, साले गंगा जी चले जाएंगे मगर इधर मुंह नहीं कर पाएंगे। विकास किया है महंगाई का, विकास किया हमारे बेटे और बेटियों को बेरोजगार करने का, विकास किया किसान की कमर तोड़। अभी अपना इलाका तो प्याज पैदा करता है, प्याज का निर्यात बंद था, अभी मोदी जी की सरकार ने प्याज का निर्यात खोला है। रामरतन बगड़िया कह रहा 17%, 17 नहीं, प्याज के निर्यात पे नरेंद्र मोदी की सरकार ने 60% का टैक्स लगाया है। यदि 10 रुपए में 1 किलो प्याज बिकेगा तो 6 रुपया मोदी जी के खजाने में जमा कराना पड़ेगा और प्याज पैदा करने वाले किसान के हाथ में 4 रुपए रहेंगे। तबाह करने के लिए कौन बोलेगा? इसलिए एक तरफ वो लाल झंडा और एक तरफ भारतीय जनता पार्टी जो किसान की हत्यारी है। कह सकता है कोई? बिजली का सवाल आया, ये खजाना भरे, ये लाल झंडा ही है जिसने कहा तुमने बड़ी बड़ी कंपनियों का कर्जा माफ किया है, वो राज करेगा जो किसान का कर्जा माफ करेगा, वरना सरकार नहीं चला पाएगा। वह आपकी एकता का परिणाम था। 2000 किसान नेताओं को जेल में डाल दिया। हमारे यहां से भारतीय जनता पार्टी का विधायक था, भारतीय जनता पार्टी का पार्लियामेंट का मेंबर भी था, वो उधर थे और आपकी एकता का परिणाम था कि 8000 करोड़ रुपया। इसलिए मुझे मैं गांव में गया, आपका प्यार मिला, स्नेह मिला और ये चुनाव रूपी महायुद्ध लड़ने के लिए, वरना ये गाड़ियां खड़ी हो जाती हर गांव में बढ़ चढ़ करके। ये मांडोता पौने दो लाख, दो लाख के लगभग चार पांच गाड़ियां भी दौड़ रही है। हर गांव एक एक लाख, कोई कह रहा है कंपटीशन हो सवा लाख, कोई दो गाड़ियां, कोई चार गाड़ियां। और पेमाराम तो हो सकता है आर्थिक तौर पे गरीब, लेकिन मैं समझता हूं कि आप लोगों की ताकत और आप लोगों का आशीर्वाद की एकता है वो पेमाराम के साथ है। इसलिए सबसे बड़ी यही ताकत मेरे पास ले। मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, दस साल दो चुनाव हार गए, कोई भी भाई कहीं से भी आया तो कॉमरेड अमराराम के साथ रह करके कोई खाली हाथ नहीं गया, कोई भेदभाव नहीं किया। और पेमाराम वाला तो बाड़ना के दरवाजा के कुआड़ को नहीं है, कोई कणा भी आवेगो पेमाराम ने जगाओगो, पेमाराम उठ भी कसा के सेवा करवा के लिए चोलियों पर साथ हो जाएगो। इसलिए मेरा आपसे तमाम नौजवानों से जो गांव में देखा, अभी जो जोश खरोश देखा, मुझे भी कंधों पे लद के लाए, अमराराम जी को भी कंधों पे लेके आए। नौजवानों, ये चुनाव आपको लड़ना है, ये हमारे किसानों को लड़ना है, हमारी माँ बहनों को लड़ना है। पांच दिन का समय है, उनके पास पैसा है, भारतीय जनता पार्टी के पास बेईमानी का पैसा है, भ्रष्टाचार का पैसा है, हमारी जेब पे डाका डाल करके पैसा लिया है उन्होंने। पांच दिन लगातार कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, कड़ी तपस्या करनी पड़ेगी। आप पांच दिन लगातार पच्चीस तारीख तक दौड़ेंगे तो मैं भरोसा दिलाता हूं कि साथी अमराराम के साथ रह करके आने वाले पांच साल तक आपके हक और अधिकारों की चौकीदारी करने का काम पेमाराम करेगा। अभी ये पावर प्लांट वाली बात करा बार पारिक जी, और लाल झंडो चुनाव जीत जैसी जना अठे सैंतीस दिन धरनो देवा की जरूरत को नहीं पड़े, इका भी कोकरिया फिर गौशाला ही बनेगी, अठे बीस ये पावर प्लांट को नहीं बनेगो। लेकिन, लेकिन पांच दिन, पांच दिन लगातार आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। जितनी मेहनत आपने की है, पांच दिन चौकसी करने की जिम्मेदारी आपकी है। आने वाले पांच साल तक आपके अधिकारों की चौकसी करने की जिम्मेदारी फिर पेमाराम की होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
पूरा का साथी बनवारी जी अगर आएगा मैं तो वह मंच पर आमंत्रित हैं। और एक जोन इंचार्ज के लिए सूचना है कि जोन इंचार्ज साथी मीटिंग का समापन के बाद में अठे ही रुकें, मंच पर ही जोन इंचार्ज की मीटिंग उसी, तो वह साथी ध्यानपूर्वक सुन लें कि मीटिंग के बाद में अठे अपन जोन इंचार्ज की मीटिंग करनी है। अब कहीं किशन जी सीपीआईएम जिंदाबाद। कमरेड अमराराम को लाल सलाम।
लाल सलाम लाल सलाम।
कमरेड अमराराम को लाल सलाम।
लाल सलाम लाल सलाम।
लाल लाल लहराएगा।
जयपुर जाएगा।
हाल बैठो अमराराम जी और बोल सी भी के बाद में छुट्टी है, पेशाब करवा जाबो चाहो तो भी साइड में जा सको और मीटिंग हाल चाल सी अमराराम जी बोल सी। अब मैं अगले वक्ता के रूप में मैं भारत की कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के राजस्थान के सेक्रेटरी और दातारामगढ़ विधानसभा क्षेत्र से पार्टी के लोकप्रिय उम्मीदवार कॉमरेड अमराराम जी से निवेदन करना चाहूंगा कि वो आए और अपनी बात रखें। कॉमरेड अमराराम को लाल सलाम।
सलाम लाल सलाम।
धोद विधानसभा क्षेत्र की ऐतिहासिक सभा के अध्यक्ष मंडल, आम जनता के उम्मीदवार साथी पेमाराम, मंचस्थ नेतागण और इस ऐतिहासिक विजय संकल्प रैली में उपस्थित किसान भाइयों, नौजवान दोस्तों और मेरी माता और बहनों, अभी काफ़ी साथियों ने आपके बीच में बात रखी है और ये तो आपने अपने संघर्षों का रिकॉर्ड बनाया है। धोद की धरती को, धोद विधानसभा क्षेत्र हमेशा संघर्ष करके एक बार नहीं बार बार राजस्थान की सरकारों को झुकाकर जनता को जीत दिलाने का काम किया है। ये रिकॉर्ड न केवल राजस्थान को भी ऐतिहासिक किसान आंदोलन में इस देश की तानाशाह सरकार नरेंद्र मोदी को भी झुकाकर काले कानून वापस लेने के लिए मजबूर किया है। तय रूप से एक नया रास्ता एकता और संघर्ष का इस धोद की जनता ने एक राजनीति के रूप में विकल्प की राजनीति जो जनता के हक में हो, इसका बहुत बड़ा रास्ता बनाने का और वोट चाहे धोद और दांता से लिया हो, लेकिन फायदा पूरे राजस्थान को दिलाने का काम किया है। वो चाहे आपका आठ दिन का पड़ाव, चाहे वो अठारह साल हो गए हो, लेकिन आज इस राजस्थान के किसान को सत्रह हजार करोड़ रुपए छूट दिलाने का काम कोई करता है तो आपकी एकता और संघर्ष का कारण है। आज भारतीय जनता पार्टी जिस तरह के पूरे देश में नफरत की राजनीति करके अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने का काम करती है, हर तरफ से झूठे वायदे करके बार बार जनता के वोट को ठगकर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकती रही। आज आप ही लोग हैं जो एक भी विधायक नहीं होते हुए भी 2017 में तेरह दिन का पड़ाव और तीन दिन का चक्का जाम करके राजस्थान के किसान को कर्ज माफी का रास्ता दिखाते हैं। आज संघर्षों में चाहे धरती धोद में पावर प्लांट, वीसीए पावर प्लांट के खिलाफ अभूतपूर्व एकता न केवल धोद की बल्कि आसपास के गांवों की, जो सरकार हर तरफ से बड़े-बड़े लोगों के पक्ष में है, आम जनता को नाश करने का काम करती है। छबड़ा में एक पावर प्लांट है, एक खबर छपी, उसके आसपास के बारह गांवों के पांच हजार लोग सांस के और चर्म रोग के शिकार हैं। आप अंदाजा कीजिए, लोग कहते हैं रोजगार मिलेगा, अरे रोजगार से ज्यादा नस्लें और फसलें पहले जरूरी है, रोजगार बाद में है। नस्लें बचेगी, फसलें बचेगी तो निश्चित रूप से रोजगार आगे का होगा। इसलिए आज हर तरफ से लूटने का काम राजस्थान में निश्चित रूप से ये भारतीय जनता पार्टी क्या-क्या नहीं कर रही है। हमारी बेटियां जब कुश्ती में गोल्ड मेडल लेके आती है, ये भारतीय जनता पार्टी के लोग, देश का प्रधानमंत्री कहता है देश का नाम रोशन किया है, लेकिन वही बृजभूषण सिंह जब उन बेटियों के साथ दुराचरण करता है तो चार-चार महीने तक ये भारतीय जनता पार्टी उस दुराचारी के खिलाफ एफआईआर दर्ज नहीं करती है। सर्वोच्च न्यायालय जब आदेश देता है, चार महीने के बाद एफआईआर दर्ज होती है। आप इतने साथी बैठे हैं, किसी के बाद खिलाफ अगर पोस्को का मुकदमा दर्ज हो जाए तो चौबीस घंटे में अंदर मिलता है, लेकिन वो बृजभूषण सिंह आज तक भी गिरफ्तार नहीं हुआ। और जब लड़ती है न्याय के लिए तो वो बेटियां देश का सम्मान नहीं होती, वो किसी जाति की बेटी हो जाती है। कहते हैं ये तो किसान की बेटी है, ये तो जाट की बेटी है। जब वो गोल्ड मेडल लेके आती है, देश का नाम रोशन करती है, उनके साथ दुराचरण होता है। ऐसे अत्याचारी बृजभूषण सिंह जिसपे अड़तीस मुकदमे हत्या से लेके दुराचरण के हैं, ऐसी भारतीय जनता पार्टी जो महिलाओं के खिलाफ है, जो महिला का सम्मान नहीं करता, वो अपने माँ बाप का भी सम्मान नहीं करता। ये केवल भारतीय जनता पार्टी है। ये आज वो किस मुंह से वोट मांग रहे हैं?
हम थे तेरह महीने तक उस दिल्ली के बॉर्डरों पे, क्या नहीं कहा? यही भारतीय जनता पार्टी के नेता, ये भाड़े के टट्टू हैं, ये किराए के हैं, ये किसान नहीं है। आज उनको किसान याद आ रहा है। प्रधानमंत्री जी आए थे सांवली सत्ताईस तारीख को, एक डेढ़ महीने पहले, कह रहे थे किसान भाइयों अब किसान याद आ रहा है। अब वो भाड़े के नहीं लगते, वो पाकिस्तानी नहीं लगते, वो माओवादी नहीं लगते, आज वो प्यार वोट का है। इसलिए निश्चित रूप से एक एक लड़ाई, और मैं फक्र से कह सकता हूं इस जनता की समस्या के लिए इस लाल झंडे ने जो भी मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी और किसान सभा ने जो भी लड़ाई शुरू की है, आज तक वो लड़ाई जीत करके भी वापस घर लौटे हैं, उससे पहले आज तक नहीं लौटे। चाहे वो सात दिन का पड़ाव हो, आठ दिन का हो, तेरह दिन और तेरह महीने, ये केवल किसान आप और हम ही सो सकते हैं। कोई सो सकता है? जो उम्मीदवार हैं, तेरह दिन तो छोड़िए, तीन दिन भी आपके बीच में इस सड़क पे दरी पे सोने के लिए तैयार नहीं। अभी तो कुछ भी वायदे करवा लो उनसे, जो भी समस्या के लिए आप वायदा कराओगे, कह रहे गारंटी है हमारी। अरे गारंटी तुम्हारी पंद्रह लाख की गई। मोदी जी कह रहे थे मैं देश का प्रधानमंत्री बना तो काला धन अस्सी लाख करोड़ वो ले आऊंगा, सौ दिन में ले आऊंगा और हर देशवासी के खाते में पंद्रह लाख आएगा। देश के नौजवानों को हर साल दो करोड़ को नौकरी और काम दूंगा। नौ साल पूरे साढ़े नौ साल हो गए, उन्नीस करोड़ को रोजगार देता तो आज पैंतालीस साल में सबसे बड़ी बेरोजगारी नहीं होती। आज राजस्थान सबसे ज्यादा जमीन भूभाग है, हर तरह की खनिज संपदा है, क्रूड ऑयल से लेके सोने तक इस राजस्थान की धरती में है। लेकिन पिछहत्तर साल की आजादी के बाद आज भी वो पीने के पानी के लिए तरसता है। आज उस खनिज संपदा इस राजस्थान के आठ करोड़ लोगों के काम नहीं आती। भ्रष्ट नेता, अफसर और कंपनियां उसको लूट के ले जाती है, लेकिन उसका हिस्सा जो आठ करोड़ जनता का होना चाहिए वो नहीं होता। आज सबसे ज्यादा, अरे जब केरल संपूर्ण शिक्षित हो सकता है तो राजस्थान क्यों नहीं हो सकता? राजस्थान तो रिकॉर्ड बना रहा है प्राइवेट निजी निजी विश्वविद्यालय। साथी बोल रहे थे अभी कि राजस्थान उनतीस राज्यों में सबसे ज्यादा निजी विश्वविद्यालय, निजी महाविद्यालय, निजी विद्यालय रिकॉर्ड बनाने का काम किया है। एक एक ऑर्डर में इस भारतीय जनता पार्टी ने निजी बीएड कॉलेज 400 से ज्यादा एक साथ खोलने का काम किया। आज किस तरह से लूट रहे, जो ग्यारहवीं तक पढ़ता था उसको सीनियर करके एक साल बढ़ा दिया, बीएड एक साल में करते थे उसको दो साल करके बढ़ा दिया। हर तरफ से जनता को लूटने का काम किया है। ये आज चाहे वो पेपर लीक हो, चाहे महंगाई हो, चाहे वो आपकी ये शेखावाटी है, जो सबसे ज्यादा सीकर और शेखावाटी के जवान किसी भी देश के किसी भी कोने में चले जाएं, मैंने 20 साल में इस देश के उनतीस राज्यों में विधानसभा की कमेटी लेके गए हैं। जहां भी सेना है, अर्धसैनिक है, शेखावाटी का जवान जरूर मिलेगा। लेकिन मोदी जी दो करोड़ की बात करते थे, इस सेना में न अंबानी अडानी का बच्चा जाता था, न मुख्यमंत्री और मंत्री गृह मंत्री का बेटा जाता था। कोई जाता था तो केवल और केवल किसान मजदूर का बेटा सेना में जाता था। अठारह साल का भर्ती होके अठारह बीस साल नौकरी करके देश की सेवा करके वापिस आता था तो पेंशन लेके आता था। और यहां कोई नौकरी निकलती थी तो सौ में से बारह, चाहे एसडीएम है, तहसीलदार, थानेदार, डीवाईएसपी, उनके लिए रिजर्व था। इस भारतीय जनता पार्टी की देश विरोधी सरकार ने न केवल उन जवानों के साथ विश्वासघात किया है, बल्कि देश की सुरक्षा के साथ भी विश्वासघात। अठारह साल का भर्ती होगा और बाईस साल में, चार साल बाद में घर आ जाएगा, न उसको पेंशन होगी और न एक्स आर्मी मैन होगा, न भूतपूर्व सैनिक होगा। इसलिए आज हर तरफ से भारतीय जनता पार्टी केवल और केवल नफरत की राजनीति करके अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने का काम करती है और उसका नतीजा है चौरासी में जो पांच सौ पैंतालीस में केवल दो सांसद थे, इस नफरत की राजनीति से दिलों में दीवार पैदा करके आज तीन सौ तीन पे पहुंची हुई है और अभी भी सपने ले रहे हैं कि हम राज में आएंगे। लेकिन ये राजस्थान का किसान और जवान जिसके साथ नाइंसाफी बार-बार आपने की है, निश्चित रूप से उस लड़ाई को आगे लेकर के जाएगा। इसलिए मेरा तो आपसे एक ही निवेदन है कि जो धोद ने रिकॉर्ड बनाया है, निश्चित रूप से संघर्षों का रिकॉर्ड बनाया है, और जो 10 साल तक इस लाल झंडे को रोकने के लिए अनैतिक गठबंधन इन राजनीतिक दलों ने किया था, मैं समझता हूं कि आज आने वाली 25 तारीख को उसका हिसाब पूरा चुकता ब्याज सहित चुकाने का काम धोद की जनता निश्चित रूप से करेगी। वो नेता जो अनैतिक गठबंधन करते थे, आज उनका पता नहीं लग रहा है। निश्चित रूप से ये जनता ही है जो हर समझती है उनकी नेतागण। आज क्या हालत है राजस्थान की राजनीति में, रात को भारतीय जनता पार्टी और सुबह कांग्रेस हो जाता है। रात को कांग्रेस में सोता है और सुबह भारतीय जनता पार्टी में उठता है। ये हालत राजनीति की करने की कोशिश जिस तरह से की है, ये भारतीय जनता पार्टी ने 2 नंबर के भ्रष्टाचार के चुनावी बॉन्ड से भ्रष्टाचार को शिष्टाचार करने का काम किया है। आज सर्वोच्च न्यायालय में पिछले 7 साल से इस बात का मुकदमा लगा हुआ है, लेकिन हमारा सर्वोच्च न्यायालय भी न्याय करने के लिए अभी तैयार नहीं। आज निश्चित रूप से हर तहस नहस करने का काम करने का काम किया है। इसलिए आज सबसे बड़ा संकट इस देश के किसान पे, नौजवान पे आज जो है, उसके खिलाफ कोई लड़ने वाली ताकत है तो केवल और केवल लाल झंडा है। वो कुर्सी के लिए लड़ सकते हैं, वो बिक सकते हैं। राजस्थान और देश में ये भारतीय जनता पार्टी है। आप और हम तो भेड़ और बकरियों को बेचते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी चुने हुए विधायकों को 50-50 करोड़ में खरीदने का काम करती है। ये खरीद फरोख्त की राजनीति, पदों की राजनीति, केवल जो संस्कृति भारतीय जनता पार्टी ने इस देश में फैलाई है, निश्चित रूप से इसका जवाब इस देश का जवान देगा। ये आज जिस तरह की नफरत की राजनीति कर रहे हैं, जिस तरह से जातिवाद की राजनीति करते हैं, ये सब दल जब हम संघर्ष करते हैं, जीत दर्ज करते हैं, तो सबके लिए कोई किसी भी जाति और धर्म का हो, किसी भी राजनीतिक दल का हो, आप बताइए बिजली की रेट ट्यूबवेल की कम करवाई तो कोई नहीं बचा। इसलिए आज सबसे बड़ी मैं समझता हूं ये राजनीति जो जनता के पक्ष की राजनीति है, विकल्प की राजनीति है, मैं कह सकता हूं यही केवल आगे बढ़ा सकती है, पूरे देश और प्रदेश को शानदार आगे बढ़ा सकती है। और उसी का नतीजा है कि आज जो केरल में ला झंडे की सरकार है, पहली बार रिकॉर्ड तोड़ा है। पहला है राजस्थान नहीं, पूरे देश में जहां किसान की सब्जी का समर्थन मूल्य है वहां चावल खाते हैं, एमएसपी से 900 रुपया ज्यादा एक कुंटल पे दे करके किसान की करते हैं। और पहली विधानसभा है जो किसान के कर्जा मुक्ति का कानून विधानसभा में पास करके कर्जा मुक्ति बोर्ड बना के, चाहे कोई भी सरकार आ जाए, केरल का किसान किसी भी कारण से कर्जे में डूबा है तो कर्जा मुक्ति बोर्ड में दरखास्त दे सकता है, चाहे वो सरकारी कर्जा हो, चाहे वो प्राइवेट, किसी भी प्राइवेट मनी लेंडर का हो, निश्चित रूप से उसके खिलाफ दरखास्त देता है और मुक्ति बोर्ड, कर्जा मुक्ति बोर्ड फैसला कर देता है, चुनी हुई सरकार को लागू करने के लिए बाध्य है। ये केवल केरल है, उनतीस राज्यों में शिक्षित हो सकता है, तो फिर राजस्थान क्यों नहीं हो सकता? इन जिन्होंने पिछहत्तर साल में शासन किया है वो इसके लिए सबसे बड़े गुनाहगार हैं, जो शिक्षा से वंचित रखा, रोजगार से वंचित रखा, अन्याय और अत्याचार करने का काम किया। आज जो राजस्थान में सरकार है, आप अंदाजा कीजिए किस तरह का भेदभाव। अगर कन्हैयालाल की हत्या उदयपुर में होती है तो हमारी सरकार जाकर के पचास लाख का चेक देती है, खुद मुख्यमंत्री जाते हैं। और जब इंद्र मेघवाल की हत्या होती है, जब जितेंद्र मेघवाल की मूछ रखने से हत्या होती है, तो हमारी सरकार को फुर्सत नहीं होती है। इसलिए आज जिस तरह का भेदभाव अवशोषित पीड़ित के साथ हो रहा है, जिस तरह से आज जनता के बीच में अपराध बढ़ रहे हैं, केवल माफिया पैदा करने का काम कर रहे हैं। इसलिए मेरा तो आपसे यही निवेदन करते हुए कि निश्चित रूप से आप आने वाली 25 तारीख तक आपको दौड़ना है, आपको एक एक घर तक जाकर विशेष तौर से एक एक मतदाता से मत मांगना है। और जो आपने प्रस्ताव हाथ खड़ा करके पास किया है, राजस्थान की विधानसभा का गिनती 3 दिसंबर को हो तो धोद में राजस्थान में सबसे ज्यादा वोटों से जीतने वाला पेमाराम हो, जब तो मैं समझता हूं ब्याज सही चुकाने का काम होगा इस अनैतिक गठबंधन को। इसलिए आज तमाम साथी जिस ऐतिहासिक तन से, मन से और धन से इस लाल झंडे को जो समर्थन, अभूतपूर्व समर्थन जो धोद से दे रहे हैं, निश्चित रूप से धोद के साथियों की विशेष जिम्मेदारी है, क्योंकि वो गारंटी केवल धोद दे सकता है, चाहे वो विधायक के रूप में हो, चाहे वो प्रधान के रूप में हो। जब भी आपने वोट दिया है, उस वोट की ताकत लेकर के सेवा करने का काम भारत की कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के एक एक कार्यकर्ता ने करने का काम किया है और वहां तक पहुंचाने का काम आपकी ताकत ने, आपके तन मन और धन से सहयोग के कारण लाल झंडा ने बुलंद दिया। केवल राजस्थान नहीं, पूरे उत्तर भारत में केवल ये राजस्थान है जो तमाम पार्टियों से, फिरका परस्त पार्टियों से, झूठी पार्टियों से सबसे लड़कर राजस्थान की विधानसभा में रिकॉर्ड तोड़ वोटों से जीत कर जाने वाले लाल झंडे के सीपीएम के उम्मीदवार होते हैं। और निश्चित रूप से जिस तरह का समर्थन जो सत्रह विधानसभा क्षेत्र में मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के उम्मीदवार लड़ रहे हैं, निश्चित रूप से अब की बार तीन दिसंबर को जब रिजल्ट आएगा तो आज तक भी विधानसभा में जाने वाले मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के विधायकों का नंबर पीछे का सब रिकॉर्ड तोड़ करके ज्यादा जीत कर जाएंगे। तो मैं समझता हूं राजस्थान की जनता का संघर्ष, किसान का हो, मजदूर का हो, महिला और नौजवान के खिलाफ ये सरकारें जो नीतियां बना रही है, मैं समझता हूं उसके खिलाफ एक मजबूत संघर्ष का आगाज होगा और राजनीतिक परिस्थितियां पूरे प्रदेश में बदलने का काम आपकी मेहनत से होगा। इसलिए मैं पुनः आप तमाम साथियों को धन्यवाद देते हुए, क्योंकि साथी सीताराम येचुरी उनकी फ्लाइट पौन घंटे लेट हो गई थी, अब शायद वो पाँच सात मिनट में आपके बीच में पहुंचने वाले हैं। निश्चित रूप से उनको सुन करके जाएं कि पूरे देश की राजनीति और राजस्थान की राजनीति किस करवट से आगे बढ़ रही है। निश्चित रूप से इसमें आपका योगदान होगा। भारी संख्या में आकर विजय संकल्प रैली को आपने सफल किया और पच्चीस तारीख को रिकॉर्ड तोड़ से जिताने का काम करेंगे। यही बात कहते हुए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।